हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे सॉल्व द LAPLACE EQUATION। तो ये क्वेश्चन में ऐसे फिगर दिया रहता है, तो इसको सॉल्व कैसे करना है और ये क्वेश्चन आठ मार्क्स के लिए आता है। तो इसमें पहले क्या करना है, यहाँ पे नेमिंग्स दे दो, जैसे यहाँ पे दिया है U one, U two, U three, U four, U five, six, वो जो भी है विथ रिस्पेक्ट टू आपको जैसे लग रहा है वैसे दे दो। और ये सी वन, सी टू ये भी, या फिर क्वेश्चन में दिया रहता है तो वो और सिंपल हो जाता है। फिर यहाँ पे जो सी वन सी टू जो है उसके जगह पे आपको क्वेश्चन में वैल्यूज़ दिया रहता है, जैसे यहाँ पे ज़ीरो फिफ्टी हंड्रेड ऐसे दिया है, और आपको कैलकुलेट ये करने का रहता है अंदर वाला part, U one, U two, U three, U four वो सब। तो ये कैलकुलेट करने के लिए ये क्वेश्चन रहता है और बाकी का बाहर का आपको दिया रहता है क्वेश्चंस में। जैसे कि दूसरे क्वेश्चंस में अलग-अलग दिया रहता है, नंबरिंग्स यहाँ पे दिया है, तो आपको कैलकुलेट यही करना है। तो ये कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो पहले सबसे पहले आप सेंटर से चालू करेंगे। तो सेंटर में आपका यू फाइव है, यू फाइव का वैल्यू कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो यू फाइव के लिए आप पहले प्लस बना लेंगे। तो यू फाइव के लिए प्लस मतलब बड़ा वाला जो आ रहा है, तो U five equals to one fourth of one four सब में आएगा, वन बाई फोर ऑफ यहाँ पे zero plus twenty one point zero plus twelve point one plus seventeen point zero दिख रहा है। तो ये इससे इसका आंसर आया यू फाइव का, यू फाइव का आंसर आ गया। तो उसके बाद क्या करेंगे आप, डायगोनल फार्मूला। तो नाम से आपको डायगोनल बोला है, उसका मतलब सिंपली आपका जो बॉक्स है उसमें आपका डायगोनल बनेगा। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं आप। तो अभी डायगोनल्स के लिए क्या करेंगे, सिंपली ये जो बॉक्स है इसमें जो साइड्स के हैं ना नंबर्स, ये वन थ्री सेवन नाइन, तो ये सब आपको डायगोनल से मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे सेवन कैलकुलेट करने के लिए क्या करेंगे, तो इसका डायगोनल आप ऐसे बनाएँगे रफली, तो क्या आता है आपको डायगोनल में आंसर, वन फोर्थ तो बाहर रहेगा common, C fifteen, U five, C eleven, C thirteen, तो वो आप यहाँ पे लिख देंगे तो उसका आंसर मिल जाएगा। तो वैसे ही यू नाइन के लिए क्या करेंगे, यू थ्री यहाँ पे एक डायगोनल बनाएँगे, यू वन के लिए यहाँ पे एक डायगोनल बनाएँगे, यू नाइन के लिए यहाँ पे एक डायगोनल बनाएँगे। तो वैसे करके आपको आंसर्स मिल जाएगा। देन स्टैंडर्ड फार्मूला के लिए क्या करेंगे, बाकी जो बचे हैं आपके, जैसे कि टू बचा है, सिक्स, फोर, एट, तो इसका वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो सिंपली इसका प्लस करेंगे। तो प्लस मतलब प्लस वाला, जैसे यहाँ पे यू फोर के लिए U C fifteen, U five, U seven and U one यहाँ पे जैसे किया है, तो वैसे करेंगे आप तो उसके वैल्यूज़ मिल जाएँगे आपको। तो ये हो गया आपका स्टैंडर्ड फार्मूला के लिए आप प्लस बनाएँगे, सिंपली पहले प्लस करना है, बाद में डायगोनल के लिए डायगोनल बनाना है, फिर बाद में प्लस करना है। लेकिन याद रखना है पहले प्लस के लिए यू फाइव के लिए बड़ा वाला चूज़ करने का है, सेंटर के लिए बड़ा वाला, छोटा वाला नहीं। फिर बाद में डायगोनल के लिए यहाँ से ये जो है ऐसा बनेगा, ओके, और डायगोनल कहाँ कहाँ पे बनेगा, वन थ्री सेवन नाइन, ये जो बॉक्स के डायगोनल्स के इसमें बनेगा डायगोनल। तो उसके वैल्यूज़ आपको दिए गए, चेंजेस है तो विथ रिस्पेक्ट टू वैसे ही चेंजेस होते रहेगा। ये पूरा कैलकुलेट होने के बाद आपको now we have to carry out by first iteration Gauss Seidel method. तो गॉस सीडल मतलब क्या है, सिंपली वन फोर तो सब में कॉमन है, वन टू जो नाइन है ये पूरा वापस करना पड़ेगा, लेकिन क्या करेंगे इसके लिए सब में सेम प्लस ही करना है वापस से, लेकिन वैल्यूज़ जो है वो यहाँ पे चेंजेस होगा। यू वन के लिए करेंगे तो पहले तो सेम जैसे किया वैसे ही आएगा आंसर, फिर यू टू के लिए जब करेंगे तब यहाँ पे यू वन का वैल्यू जो आता है ना, सो अभी एग्जाम्पल यहाँ पे फिफ्टीन आया तो वो लिया यहाँ पे, तो वैसे ही यहाँ पे यू थ्री के लिए जब करेंगे तो यू टू का वैल्यू क्या है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी रिपीट होगा, तो वैसे रिपीट्स हो गए। फिर बाद में ये गॉस सीडल इटरेशन हो गया, तो इसका भी आंसर निकालना है। पहले जैसे किया था आपने यू फाइव निकालेंगे पहले प्लस से, फिर डायगोनल से, डायगोनल फार्मूला अप्लाई करेंगे वन थ्री सेवन नाइन में, देन स्टैंडर्ड फार्मूला अप्लाई करेंगे प्लस वाला, जो कि बाकी जो बचे टू फोर सिक्स एट के लिए, फिर बाद में सबके लिए गॉस सीडल वाला लगाएंगे फर्स्ट लिटरेशन। देन आपको अगर सेकेंड लिटरेशन भी निकाल, निकालना है तो यू वन के लिए क्या करेंगे, वापस से प्लस वाला ही टर्म जैसे करते हैं वैसे ही करेंगे, लेकिन आपका वैल्यूज चेंज हो जाएगा। जो दिया है आपको ज़ीरो, ये ज़ीरो पॉइंट फाइव वो तो सेम रहेगा, लेकिन ये यू टू और यू फोर चेंज हो जाएगा। जैसे कि पहले आप क्या किए फर्स्ट लिटरेशन के लिए यू टू और यू फोर का वैल्यू यहाँ से लिए डायगोनल और जो ये था स्टैंडर्ड फार्मूला जिससे पहले कैलकुलेट किए उसका ही वैल्यू आपने यहाँ पे डाला था गॉस सीडल फर्स्ट लिटरेशन के लिए। सेकंड के लिए क्या करेंगे, यू टू और यू फोर के लिए ये जो फर्स्ट लिटरेशन में आया ना वैल्यू, तो वो वैल्यू पुट करेंगे, जैसे कि यहाँ पे किया है यू टू और यू फोर के लिए यहाँ पे सेकंड लिटरेशन में फर्स्ट का वैल्यू पुट किया है फर्स्ट लिटरेशन का, तो वो पुट करने के बाद वैल्यू आपका और बढ़ जाता है। तो उसके बाद जो नेक्स्ट रीडिंग आता है वो सब बढ़ा हुआ रहता है सबसे, तो कंपेयर किया तो देख सकते हैं आप थोड़ा बहुत चेंजेस है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है। फिर लास्ट में आपको सेम एट पॉइंट नाइन नाइन आ रहा है, इट इज़ रेकनिंग, मतलब नाइन ही हुआ। लास्ट में आपका आंसर सेम आ रहा है, बीच बीच में आपको वैल्यूज़ ऊपर नीचे जा रहा है। सो ये फर्स्ट लिटरेशन सेकंड लिटरेशन निकालने आना चाहिए। So that's all, thank you.